हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत है स्वागत है आपका exam gurooji चैनल के daily current affairs के वीडियो में। आज 5 मई 2020 है और आज हम बात करेंगे 4 और 5 मई दोनों दिन के current affairs के बारे में। सबसे पहले मैं आपसे माफ़ी चाहता हूं, 28 तारीख के बाद से आपको पिछले एक हफ्ते में 4-5 दिन कोई करंट अफेयर का वीडियो नहीं मिल पाया, कुछ कारण थे उसके। फाइनली मैं अब अपने ऑफिस वापस लौट आया हूँ। थोड़ा सा अपनी जान को जोखिम में डाला, इंदौर जहां से सब बाहर जा रहे हैं मैं इंदौर वापस आ गया हूं ताकि आप लोगों के लिए काम कर सकूं, क्योंकि मैं घर था काफ़ी लंबे समय से और वहां पर मेरा शेड्यूल जो था काफ़ी गड़बड़ा गया था और जिसके कारण आपकी वीडियोस भी आपको प्रॉपर टाइम पे नहीं मिल पा रहे थे और भी काफ़ी सारी चीज़ें थी जो पिछड़ रही थी। तो मैंने सोचा आप लोगों के फ़ायदे के लिए थोड़ा सा रिस्क लिया जाए और मैं फाइनली इंदौर आ गया हूँ। हालांकि यहाँ मैं सुरक्षित हूँ और सिर्फ अपने ऑफिस में काम कर रहा हूँ और कहीं जाना आना नहीं है। तो अब आपको रेगुलर वीडियो मिलेंगे और मॉर्निंग 5 बजे वीडियो अब आपको अपडेट हो जाएंगे। आप लोगों को अभी तक जो परेशानी हुई इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ और कोशिश करूँगा एक वीडियो आपके लिए जो बीच का रह गया है पाँच छः दिन का, वो एक वीडियो में कवर कर दूँ। और साथ में एक नई सीरीज हम स्टार्ट करने वाले हैं मंथली करंट अफेयर की, जनवरी 2020 से लेकर हर महीने का एक एक करंट अफेयर, वो लाइव सेशन रहेगा और जल्दी वो मैं आपके सामने लेकर आऊँगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे हमारे करंट अफेयर की पीडीएफ के लिए। तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए या Telegram चैनल, वहां से पीडीएफ आप डाउनलोड कर पाएंगे। ये हमारी टेस्ट सीरीज है, जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं की है ज्वाइन कर लीजिए, चार सौ निन्यानवे रुपये में अवेलेबल है। और जिन लोगों ने MPPSC प्री 2020 के लिए नोट्स लिए हैं वो तीन सौ निन्यानवे रुपये में इसको ज्वाइन कर सकते हैं। MPPSC मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी टेस्ट सीरीज है, ये एक सौ पच्चीस टेस्ट में होंगे। उसके अलावा ये हमारे प्रिंटेड नोट्स हैं, आप चाहें तो अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। नौ सौ अंठानवे रुपये में इसकी पीडीएफ तुरंत आपको मिल जाएगी और इसके नोट्स लॉकडाउन ओपन होने के बाद में आपके पास में पहुंचा दिए जाएंगे और ये हमारा फुल कोर्स अवेलेबल है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे आज के हमारे थॉट की, मोटिवेशनल पावरफुल थॉट। आज का हमारा थॉट है कि समय और शिक्षा का सही उपयोग ही व्यक्ति को सफल बनाता है। आप अगर सफल बनना चाहते हैं तो शिक्षा का मतलब जरूरी नहीं कि आपने कोई ऑफिशियल डिग्री ले रखी है उसी को शिक्षा कहते हैं। शिक्षा मतलब जीवन में जो कुछ आपने सीखा है वो और उस सीखे हुए का सही समय पर सही उपयोग। तो समय जो है आपके पास में वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो जिसने समय का सही उपयोग कर लिया और जो कुछ लाइफ में उसने सीखा है उस समय में उसको उसने डाल दिया, उसका यूज़ किया, तो वो ज़रूर सफल होगा। इसी थॉट के साथ आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे हम कल के सवाल की। कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत किस स्थान पर, कल मनाई यानी अंतिम वीडियो में मैंने आपसे प्रश्न पूछा था और भारत इसमें जो है एक सौ बयालीसवें स्थान पर है। काफ़ी सारे लोगों ने इसका सही उत्तर दिया, उनमें से तीन उत्तर जो आपने पसंद किए। पहला उत्तर तन्मय बागी का है, दूसरा उत्तर पूजा ठाकुर का है, तीसरा उत्तर पवन राजपूत का है। तो आप तीनों को बहुत बधाई। और आप भी चाहते हैं आपका नाम कमेंट और उत्तर इसी प्रकार से यहाँ पर आए तो वीडियो को ध्यान से अंत तक देखो और अंत में जो प्रश्न पूछा गया उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दो। आगे बढ़ेंगे आज पहले प्रश्न की तरफ। पहला करंट अफेयर का पहला प्रश्न कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किस संगठन की समिट में यानी उसकी जो बैठक होती है उसमें भाग लिया है। तो ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा संगठन है जिसका नाम है गुट निरपेक्ष यानी कि नॉन अलाइंड मूवमेंट, NAM इसको कहा जाता है। बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 4 मई को गुट निरपेक्ष यानी एनएएम देशों के वर्चुअल सम्मेलन में भाग लिया, ये आपको याद रखना है। और इसका जो आयोजन किया गया वो अजरबैजान के राष्ट्रपति इल्हाम अलीयेव इनकी कोशिशों के बाद आयोजित किया गया, क्योंकि अजरबैजान में इसका आयोजन किया जाना था, जो राजधानी वहाँ की बाकू, वहाँ पर इसका आयोजन होना था, लेकिन कोरोना वायरस दुनिया भर में फैला हुआ और उसके बाद ही इसको वर्चुअली आयोजित किया गया है। राइट, अब ये है क्या गुटनिरपेक्ष? आखिर गुटनिरपेक्ष देशों का समूह है जिसमें 120 देश शामिल हैं और इसके अंदर संयुक्त राष्ट्र के बाद दुनिया का सबसे बड़ा समूह है। एक्चुअल में नाइन्टीज जो एटीज़ का समय था, 1960 के बाद का, जब शीत युद्ध शुरू हुआ अमेरिका यानी कि यूएसए और यूएसएसआर में, यानी आज का जो रूस है और यूएसए उनके बीच में, तो बहुत सारे देशों ने यूएसएसआर का पक्ष लिया, बहुत सारे देशों ने यूएसए का पक्ष लिया, लेकिन बहुत सारे ऐसे देश थे जो किसी भी देश का पक्ष नहीं लेना चाहते थे इनमें, तो उनके लिए ये बना नॉन अलाइंड मूवमेंट, यानी कि वो किसी भी देश के साथ नहीं होंगे, ना तो यूएसए के साथ ना यूएसएसआर के साथ में, वो अलग होंगे। तो इन्हीं देशों का समूह जिसमें प्रधानमंत्री जो भारत के पहले थे अपने जवाहरलाल नेहरू, उनका विशेष योगदान था इसको पूरा गठन करने में। बात नॉन अलाइंड मूवमेंट की करें, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की करें, तो इसकी स्थापना हुई थी 1961 में बेलग्रेड जो कि सर्बिया में है और मुख्यालय इसका जकार्ता इंडोनेशिया में है। आगे बढ़ेंगे, बात दूसरे प्रश्न की होगी कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस जो मनाया जाता है वो 3 मई को मनाया जाता है, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये दिन जो है ईमानदारी के साथ जो वास्तविक समाचार का प्रचार प्रसार है उसके लिए अपने जीवन का भी बलिदान करने वाले जो पत्रकार हैं उनको श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए मनाया जाता है कि जिन्होंने समाचारों के लिए, समाचार को लोगों तक पहुंचाने के लिए अपने जीवन को भी दांव पर लगा दिया। और कोविड नाइन्टीन महामारी का ये जो वर्ष है 2020, इस वर्ष इसकी जो थीम रखी गई है वो भय या पक्षपात मुक्त पत्रकारिता रखी गई है, तो ये आपको याद रखना है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो यूनेस्को ने सिफारिश की थी और उसके बाद संयुक्त राष्ट्र महासभा ने दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा की थी। आगे बढ़ेंगे, तीसरे प्रश्न की बात करेंगे कि केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान सीएसआईआर का एक अनुसंगी संगठन है ये, और इसने कौन सी ऐप विकसित की है? तो ये ऐप जो विकसित की गई है किसान सभा ऐप, ये आपको याद रखना है, किसान सभा ऐप, यानी कि डी ऑप्शन सही है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो सीएसआईआर केंद्रीय सड़क अनुसंधान संगठन, इसने किसान सभा नामक एक नई ऐप विकसित की है और इस ऐप का उद्देश्य ये है कि जो किसान है उनको सबसे किफ़ायती और समय पर लॉजिस्टिक, लॉजिस्टिक का मतलब होता है उनकी फसल को ले जाने के लिए सुविधा उपलब्ध कराना, लॉजिस्टिक यानी कि ट्रांसपोर्टेशन परिवहन की सुविधा उनको उपलब्ध कराना। इससे क्या होगा, किसानों को सर्वोत्तम संभव कीमतों पर उनकी उपज का समय पर वितरण प्रदान करने में मदद करवाएगा। इससे क्या होगा, किसान जो है अपनी उपज को पहुंचा सकेगा ऐसी जगह जहां पर उसको सबसे ज़्यादा अपनी कीमतों का मूल्य मिल रहा है, ऐसी जगह पर अपनी फसल को वो बेच सकेगा। तो उसके लिए ये ऐप शुरू की गई है किसान सभा के नाम से। बात करेंगे चौथे प्रश्न की कि हाल ही में दिए गए जीआई टैग में कौन सुमेलित नहीं है। देखिए अभी कुछ जीआई टैग जारी किए गए हैं, इनमें कौन सुमेलित नहीं है, तो इनमें जो सुमेलित नहीं है वो है टेराकोटा चंडीगढ़। देखिए केसर कश्मीर का है, बिल्कुल सही है। काले चावल मणिपुर से है, ये भी सही है। कदलाई मिठाई मिठाई ये कोविलपट्टी तमिलनाडु की, यहाँ पर इस प्रकार से जिसे आमतौर पर हम चिक्की कहते हैं, कई जगह इसको गजक कहा जाता है, वो है। ये काले चावल है। और ये टेरिकोटा यानी कि मिट्टी के इस प्रकार की मूर्तियाँ बनाई जाती हैं, तो ये चंडीगढ़ की नहीं बल्कि ये कहाँ का है, गोरखपुर का, तो ये आपको याद रखना है, राइट, गोरखपुर यूपी। तो सी ऑप्शन सही है, ये इसका सुमेलित नहीं है। इसकी डिटेल देख लीजिए क्या है। तो देश में उगाई जाने वाली कश्मीरी केसर, मणिपुर के काले चावल जिसको चक हाउ भी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है, चक हाउ इसका निकनेम है। गोरखपुर का टेराकोटा और कोविल पट्टी की कदलाई मितई। ये कदलाई मितई कैसे बनती है, गुड़ से और जो मूंगफली के दाने होते हैं उसको मिलाकर ये बनाई जाती है, इसे हम आम भाषा में गजक कहते हैं। तो इनको भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्रदान किया गया है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन दिया गया है, राइट। ये ज्योग्राफिकल इंडिकेशन क्या होता है, ये किसी उत्पाद को दिया जाता है। किन किन क्षेत्रों के उत्पाद को दिया जाता है, कृषि क्षेत्र के कोई उत्पाद है, प्राकृतिक कोई उत्पाद है, हस्तशिल्प है या औद्योगिक कोई सामान है, केवल उन्हीं को दिया जाता है, हर एक उत्पाद को ये नहीं दिया जाता है। और जब ये दिया दिया जाता है तो इसका मतलब ये कि उस क्षेत्र की कुछ मौलिक विशेषताएं उस पर्टिकुलर चीज़ में जुड़ी हुई हैं, तो इससे उसकी विशेषताएं बढ़ के आती है, उसकी कीमत बढ़ती है और उसको एक अलग पहचान मिल जाती है। आगे बढ़ेंगे, बात पांचवें प्रश्न की होगी कि अखिल भारतीय व्यापारी परिसंघ यानी कि CAIT इसके द्वारा किस राष्ट्रीय ई कॉमर्स मार्केट प्लेस को लॉन्च किया जाएगा, तो इसका नाम होगा भारत मार्केट, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो कारोबारियों की एक संस्था है जो छोटे कारोबारी हैं, भारतीय व्यापारी परिसंघ यानी कि confederation of all India traders CAIT, इनके द्वारा एक राष्ट्रीय e market place Bharat market इसको लॉन्च किया जाना है। और ये ऐसे विशेष रूप से जो व्यापारी हैं उनके द्वारा चलाया जाएगा जो लॉजिस्टिक्स लॉजिस्टिक्स यानी कि परिवहन में एंड टू एंड सेवाएं प्रदान करने के लिए, यानी कि एक जगह से माल उठाएंगे और अंतिम दुकानदार तक पहुंचाएंगे, उनके लिए अलग-अलग टेक्नोलॉजी कंपनियों की क्षमताओं को एकीकृत करेगा। मतलब टेक्नोलॉजी से क्या किया जाएगा, इन चीज़ों को एक जगह से किया जाएगा। और ये जो बाजार हैं उत्पादक यानी जो इस बाजार सामान का उत्पादन कर रहे हैं उनके निर्माताओं को लेकर उपभोक्ताओं तक सामान पहुंचाने के सभी उपायों का समन्वय करेगा। यानी कि वो एक ऐसी ऐप वगैरह कुछ बनाएंगे जिसके द्वारा क्या हो जाएगा, बाजार जो उत्पादन कर रहा है वहां से लेकर तो निर्माता से लेकर तो वो उपभोक्ता तक पहुंचेगा।
आगे बढ़ेंगे, बात छठवें प्रश्न की होगी कि किस देश में 2019 में आपदाओं के कारण सबसे अधिक लोग विस्थापित हुए हैं और ये सबसे ज़्यादा लोग विस्थापित हुए हैं भारत में, इस प्रकार की एक रिपोर्ट आई है। डी ऑप्शन सही है। डिटेल देख लीजिए और क्या है रिपोर्ट ये जान लीजिए। तो आंतरिक विस्थापन निगरानी केंद्र आईडीएमसी इसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है जो ये बताता है कि लोग विस्थापित होते हैं लेकिन अंदर में, देश के अंदर में। 2019 में भारत में 50 लाख लोग चक्रवात, बाढ़ और इसी प्रकार की जो प्राकृतिक आपदाएं आई हैं उनके कारण विस्थापित हुए हैं। आपको याद होगा अभी हाल ही में फोनी तूफान भी आया था जिसमें भारत बांग्लादेश में काफ़ी सारे लोग विस्थापित हुए थे और दुनिया में सबसे ज़्यादा संख्या भारत में है। जिनेवा में ये संस्था है आईडीएमसी, इसकी रिपोर्ट आई है कि 2019 में आपदाओं के कारण दक्षिण एशिया में, दक्षिण एशिया इसमें भारत भी आता है, बांग्लादेश भी आता है, नेपाल, पाकिस्तान और भारत के जो पड़ोसी देश हैं वो आते हैं, तो इसमें पंचानवे लाख विस्थापित हुए हैं और 2012 के बाद ये सबसे ज़्यादा संख्या है। रिपोर्ट में कहा गया है कि करीब पचास लाख सैंतीस हज़ार लोग भारत में विस्थापित हुए हैं और बांग्लादेश में चालीस लाख छियासी हज़ार पाँच सौ बीस लोग विस्थापित हुए हैं। खासकर ये फोनी तूफान वगैरह जो आते हैं इनसे विस्थापितों की संख्या बढ़ गई है। बात सातवें प्रश्न की होगी कि किस राज्य सरकार ने सभी नागरिकों को मुफ्त इलाज की सुविधा मुहैया कराने की घोषणा की है और ये जो घोषणा की गई है ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा की गई है, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। अब किस योजना के तहत ऐसी घोषणा की गई है? तो महाराष्ट्र की जो सरकार है उसने महात्मा गांधी, महात्मा ज्योतिबा फुले, महात्मा गांधी नहीं, महात्मा ज्योतिबा फुले जन आरोग्य योजना, इसके तहत पूरे राज्य के नागरिकों को इसमें शामिल किया है। पहले इसके अंदर राज्य के करीब पिचासी प्रतिशत नागरिक शामिल थे, अब उन्होंने पंद्रह प्रतिशत नागरिकों को और जोड़ दिया गया है, यानी कि अब ये हंड्रेड परसेंट हो गए, सभी नागरिक इसके अंतर्गत अब कवर किए जा रहे हैं, राइट। तो राज्य के लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा सुविधा ये की जाएगी, प्रदान करेगा और ऐसा देश का पहला राज्य बन गया है जिसने इस प्रकार की सुविधा दी है, राइट। तो अब क्या करेंगे लोग, मुफ्त और कैशलेस स्वास्थ्य बीमा का लाभ उठा पाएंगे। आगे बढ़ेंगे, बात महाराष्ट्र की कर लेते हैं। तो मैप में देख लीजिए, यहाँ पर ये महाराष्ट्र है, इसकी राजधानी मुंबई है, चंडीगढ़ बिल्कुल भी नहीं है। मुख्यमंत्री अब देवेंद्र फडणवीस नहीं है, थोड़ा सा इसको अपडेट करना है, मैं अपडेट कर दूंगा। यहाँ के अभी जो वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं वो उद्धव ठाकरे हैं, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं और राजकीय पशु यहाँ का विशाल भारतीय गिलहरी है, राजकीय पक्षी पीले पेड़ वाले हरे कबूतर हैं, राजकीय वृक्ष आम है, राजकीय फूल जरूल है। लोकसभा की अड़तालीस सीटें, राज्यसभा की उन्नीस सीटें, विधानसभा की दो सौ अट्ठासी सीटें और विधान परिषद भी जहाँ पर अठहत्तर सीट्स हैं। आगे बढ़ेंगे, बात आठवें प्रश्न की होगी कि किस संस्थान ने अल्ट्रावायलेट डिसइंफेक्शन टावर विकसित किया है। तो बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले जो इलाके हैं उनके लिए ये विकसित किया गया है और ये विकसित किया है डीआरडीओ ने, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है।
तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि DRDO, defence research and development organisation, इसने कोविड 19 का जो ज़्यादा संक्रमण है उसकी आशंका वाले क्षेत्र है जहां पर संक्रमण फैल सकता है, तो उसको तीव्रता से और बिना रसायन के संक्रमण मुक्त करने के लिए अल्ट्रावायलेट डिसइंफेक्शन एक टावर विकसित किया है, जिसको आप तस्वीर में यहाँ पर देख पाएंगे और इसका नाम रखा गया है यूबी ब्लास्टर। इस टावर का नाम यूबी ब्लास्टर है और ये अल्ट्रावायलेट आधारित एक सैनिटाइजर है, सैनिटाइज करता है अपने आसपास की जगह को। इसका यूज़ किया जाएगा हवाई अड्डे, शॉपिंग मॉल्स, मेट्रो, होटल और कारखानों के लिए, जहां पर बहुत बड़ी संख्या में लोगों का आना जाना लगा रहता है। बात अब डीआरडीओ की कर लेते हैं। डीआरडीओ मतलब defence research and development organisation, स्थापना हुई थी 1958 में। अध्यक्ष इसके जी सतीश रेड्डी हैं और इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, strengths origin is in science. आगे बढ़ेंगे, नवे प्रश्न की बात करेंगे कि विश्व हास्य दिवस कब मनाया जाता है। तो विश्व हास्य दिवस जो मनाया जाता है मई का प्रथम रविवार, ये आपको याद रखना है, मई का पहला रविवार ये हास्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस बार मई का पहला रविवार जो था वो 3 मई को था। डिटेल देख लीजिए इसकी क्या है। तो हर साल मई के पहले रविवार को विश्व हास्य दिवस वर्ल्ड लाफ्टर डे के रूप में मनाया जाता है और इस वर्ष यानी कि 2020 में ये दिन 3 मई को मनाया गया। विश्व हास्य दिवस की जो शुरुआत हुई थी डॉक्टर मदन कटारिया ने की थी 11 जनवरी 1998 उन्नीस सौ अट्ठानवे को मुंबई में। और मदन कटारिया को विश्व हास्य योग योग आंदोलन, हास्य योग होता है जिसमें बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा पार्क वगैरह में हंसते रहते हैं वो, राइट। तो इस हास्य योग आंदोलन के संस्थापक माने जाते हैं। बात करेंगे अब दसवें प्रश्न की कि विश्व तैराकी चैंपियनशिप अब कब आयोजित की जाएगी। तो इसका जो आयोजन होना है वो होगा 2022 में, पहले 2021 में आयोजित तो इसका होना था। डिटेल देख लीजिए क्या है और कहाँ इसका आयोजन होना है। तो विश्व तैराकी नियंत्रण संस्था है फीना, जैसे आपने देखा होगा फीफा है फुटबॉल की, फीवा है, आईसीसी उसी प्रकार की फीना है। ये तैराकी नियंत्रण संस्था यानी तैराकी की संस्था है ये। इसने घोषणा की है कि जापान के फुकुओआ फुकुओका इसमें 2021 में जो आयोजित होने वाली थी विश्व चैंपियनशिप फीना की, अब इसका आयोजन 13 से लेकर 29 मई 2022 में इसका आयोजन किया जाएगा। और फुकुओका शहर जो है वो जापान शहर प्लस जापान तैराकी संघ प्लस आयोजक plus athletes plus coach plus तकनीकी समितियां प्लस टीवी पार्टनर प्लस प्रायोजक, इन सब ने मिलकर यह फैसला किया कि अब इसका आयोजन 2022 में अब इसका आयोजन किया जाना चाहिए। तो ये तो था आज का हमारा वीडियो। अब बात करेंगे आज के हमारे सवाल की। आज का हमारा सवाल है कि किनके द्वारा मुख्य सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली गई है। तो कमेंट करके बताइएगा कि इनमें से किन के द्वारा ये शपथ ली गई है। और हाँ, ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। तो आज की बात करेंगे यहीं समाप्त। आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।